हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम समझने वाले हैं कि ऑडियो या वीडियो codec pack क्या होते हैं। दोस्तों, कई बार आपके साथ हुआ होगा कोई वीडियो जो आपके दोस्त के लैपटॉप पे प्रॉपरली वर्क कर रही थी, जब उसे आप अपने लैपटॉप या पीसी में कॉपी करते हो तो वो प्रॉपरली प्ले नहीं होती। कई बार ऐसा होता है कि आपको ऑडियो तो सुनाई देता है लेकिन वीडियो आपको नहीं दिखाई देता है, और कई बार वीडियो प्रॉपरली प्ले होती है लेकिन ऑडियो आपको सुनाई नहीं देता है। तो दोस्तों, रीज़न क्या है कि एक फ़ाइल जो कहीं और किसी प्लेस पर प्रॉपरली वर्क कर रही है, आपके पीसी में वो प्रॉपरली प्ले वर्क नहीं। तो ऑडियो video file प्ले होने में एक दिक्कत क्यों आती है? दोस्तों, हम थोड़ा सा समझते हैं codec pack के पहले कोडेक का मतलब होता है। जब भी कोई वीडियो या ऑडियो फाइल रिकॉर्ड की जाती है तो उसे स्टोर करने के लिए या ऑनलाइन स्ट्रीम करने के लिए हमें एक स्पेस चाहिए होता है। अगर हम फाइलों को सेव करना चाहते हैं तो हमें स्पेस चाहिए होता है, और जब हम उसको ऑनलाइन स्ट्रीम करते हैं तो स्ट्रीमिंग डिपेंड करती है हमारे इंटरनेट की। अगर हमारी फ़ाइल हैवी साइज़ की है तो स्टोर करने में भी ज़्यादा स्पेस कंज्यूम होगा, और जब फाइलों को हम ऑनलाइन स्ट्रीम करेंगे तो हमें हाई स्पीड नेट की ज़रूरत पड़ती है। दोस्तों, इसका सोल्यूशन ये हम लोग करते हैं कि हम फाइलों को कंप्रेस करके रखते हैं, और इस कंप्रेशन को हम बोलते हैं इनकोडिंग, और जो एप्लीकेशन ये वर्क करता है उसे दरअसल हम कहते हैं कोडर। और जब भी हमें इन फाइलों को प्लेबैक करना होता है, अगेन से प्ले करना होता है, इन फाइलों को हम डीकम्प्रेस करते हैं, और वो एप्लीकेशन जो इसको डीकम्प्रेस करता है उसको हम बोलते हैं डिकोडर। तो इनकोडर या कोडर से वर्ड लिया गया सी ओ और अगेन डिकोडर से लिया गया डेक, इन दोनों शब्द को मिला के हमारा बना है कोडेक। हम कह सकते हैं कि कोडेक एक ऐसा हार्डवेयर या ऐसा एप्लीकेशन होता है जो लार्ज फाइल्स को कंप्रेस करता है, जिससे वो कम स्पेस में स्टोर की जा सकें और ऑनलाइन आसानी से स्ट्रीमिंग जा सके। अब अगेन जब उन फाइलों को हम प्लेबैक करना चाहते हैं तो उनको डीकम्प्रेस करना या डिकोड करना ज़रूरी है। अब रीज़न क्या है कि फ़ाइल जो आपने video file कॉपी किया है वो आपके लैपटॉप में प्ले क्यों नहीं? रीज़न ये है कि आपके लैपटॉप में वो कोडेक नहीं है, यानी वो एप्लीकेशन के माध्यम से वो फाइल आपको डीकम्प्रेस करना है, वो एप्लीकेशन आपके लैपटॉप में अवेलेबल नहीं है। यही रीज़न है कि वो फाइल प्रॉपरली प्ले नहीं हो रही। तो बहुत सारे केसेस में ऐसा होता है कि एक video file या ऑडियो फाइल कि अदर प्लेस पर वर्क कर रही थी और आपके लैपटॉप में वर्क नहीं कर रही है, तो हमें वहाँ पर चाहिए कि हम उसका codec pack इंस्टॉल करें। अब आई होप कि आपको समझ आ चुका होगा कि कोडेक क्या है। अब codec pack क्या है?
codec pack में एक्चुअल में बहुत सारी ऑडियो या video फाइलों के जो फॉर्मेट्स होते हैं उन सब का कॉम्बिनेशन होता है, यानी कंप्लीट एक बंडल होता है। उसमें बहुत सारी ऑडियोज़ या बहुत सारी Videos फाइल के फॉर्मेट्स होते हैं। तो codec pack install करने से ये बेनिफिट होगा कि बहुत सारे इनकोडर और डिकोडर एक साथ आप इंस्टॉल कर सकते हो, तो बहुत सारी फॉर्मेट की ऑडियो video file play करने में आपको दिक्कत नहीं होगी। दोस्तों आइए देखते हैं कि हम कैसे इसको इंस्टॉल करेंगे। सबसे पहले हम ओपन करते हैं वेब ब्राउज़र और एक साइट में ओपन कर लेता हूँ। डाउनलोड करने की वेबसाइट है जहाँ से मैं एप्लीकेशन डाउनलोड करते हैं, फाइल हिप्पो डॉट कॉम। और आपको पता है कि यहाँ पर कैटेगरीज बनी होती हैं, हम कैटेगरीज वाइज भी सर्च कर सकते हैं। या हमने सीधे यहाँ पर सर्च बॉक्स में टाइप कर दिया कोडेक। देखिए दोस्तों आपके सामने स्क्रीन पर बहुत सारे codec pack दिख रहे हैं। एक k-lite codec pack है, k-lite codec pack mega है, real take high definition audio है, एक्सविड कोडेक है, माइक्रोसॉफ्ट कैमरा codec pack है। तो बहुत सारे पैक हैं। आपको फिर रिमाइंड करा दूं कि पैक का मतलब होता है कि वहाँ पर बहुत सारी फाइलों के फॉर्मेट को कंप्रेस और डीकम्प्रेस करने के टूल आपको साथ में मिल जाते हैं। ये बहुत ही पॉपुलर है k-lite codec pack, इसमें हम क्लिक करते हैं और डाउनलोड करते हैं। ये ऐड है, इसको हम क्लोज़ कर देते हैं। देखिए दोस्तों राइट साइड पे यहाँ पर वर्जन दिखा रहा है कि कौन सा वर्जन, हम सबसे लेटेस्ट वर्जन डाउनलोड करने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर हमें नीचे आके स्क्रॉल करने के बाद बटन मिल रहा है download latest version for free, click कर देते हैं। देखिए नीचे बॉटम लेफ्ट कॉर्नर पर codec pack की जो डाउनलोडिंग है वो स्टार्ट हो चुकी है। दोस्तों ये codec pack हमारा कम्प्लीटली डाउनलोड हो चुका है। इस पर हम क्लिक कर देते हैं। देखिए इंस्टॉलेशन का डायलॉग बॉक्स आ गया, रन कर देते हैं। इसकी हमने codec pack इसमें अवेलेबल है। और दोस्तों codec pack install करने के बाद सिंपल अगर आप कोई ऑडियो video प्लेयर यूज़ करते हो पर भी लगभग सारी तरह की फाइलें आसानी से रन कर जाती हैं। हमारा codec pack install हो चुका है। अब जब भी हम कोई ऑडियो या video file प्ले करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए, वहाँ पर आसानी से आपकी कोई फाइल प्ले हो जाएगी। दोस्तों अगर आप इस तरह की सारी Videos को एक सीक्वेंस में देखना चाहते हो तो प्लीज़ आप प्ले स्टोर से हमारा एप्लीकेशन ईवाबिज़ डाउनलोड कर सकते हो। Thank you.